हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ शिवानी, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी इजी एंड tasty dum aloo ki sabji. तो चलिए शुरू करते हैं सब्जी बनाना। सब्जी बनाने के लिए यहाँ मैंने सात से आठ मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू ले लिए हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो गया, अब यहाँ पर एक एक करके सारे आलूओं को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। आलूओं को हमें धीरे धीरे पलटते हुए दोनों साइड से फ्राई करना है। यहाँ आप देख सकते हैं आलू गोल्डन ब्राउन हो चुका है। हम सारे आलू को निकाल लेंगे। यहाँ पर तेल को कम करके एक से दो चम्मच तेल ही रखेंगे जिसमें हम मसाले बनाएँगे। मसालों के लिए दो मीडियम साइज़ की प्याज, दस से बारह लहसुन की कलियाँ, नौ से दस काजू और दो इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है। मसालों को एक से दो मिनट तक कलर चेंज होने तक पकाना है। अब हम टमाटर ऐड करेंगे। यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए जिन्हें सॉफ्ट होने तक पकाना है। मसालों को ठंडा करके इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे और वापस उसी कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गरम करना है। तेल गरम हो गया। अब हम इसमें आधा चम्मच जीरा, दो तेज पत्ता डालेंगे। यहाँ पर जो पेस्ट तैयार करके रखा है उसको भी डाल देंगे। मसालों को हमें पाँच से छः मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भूनना है। पाँच मिनट हो गए। अब हम यहाँ सूखे मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। मसालों को हमें तेल छोड़ने तक पकाना है। यहाँ मसालों ने तेल छोड़ दिया है। अब हरे मटर के दाने डालेंगे। दानों को भी मसालों में मिला देंगे। अब हम यहाँ पर कवर करके पाँच मिनट तक और पकाएँगे।
चलिए चेक कर लेते हैं मसालों को। यहाँ पर मटर पक चुका है। अब इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। मसालों को मिला के दो बड़े कप पानी डाल के इसकी ग्रेवी तैयार करेंगे और ग्रेवी में एक उबाला आने देंगे। ग्रेवी में उबाला आ गया है। अब हम इसमें एक एक करके सारे आलूओं को डाल देंगे।
यहाँ पर सब्जी को कवर करके 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे और पकाएँगे। चलिए चेक कर लेते हैं। लगभग सब्जी बनके तैयार है। इस स्टेज में हम दो बड़े चम्मच घर की फ्रेश मलाई डालेंगे।
मलाई को भी हम पूरी सब्जी में अच्छे से मिला देंगे, इससे सब्जी में अच्छा सा टेस्ट आता है। वापस इसे कवर करके पाँच मिनट तक और पकाएंगे। चलिए चेक कर लेते हैं। सब्जी हमारी बन के तैयार है। यहाँ मैंने फ्लेम को बंद कर दिया और आधी चम्मच गरम मसाला डाल दिया है। मसाले को हम पूरी सब्जी में मिला देंगे और सब्जी बनके हमारी तैयार है। सब्जी को हरे धनिया से गार्निश करेंगे।
यदि आपको सब्जी की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें।